एक बड़ी ही अजीब खबर देखने को मिली और पता नहीं ये न्यूज़ कितनी सच है, लेकिन मेरे मन को लगा कि चलो हम अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर वीडियोस बनाते ही है तो इस पर भी एक वीडियो बनाकर आपको जानकारी दी जाए। पता नहीं आपको ये खबर सच लगेगी भी या नहीं, लेकिन न्यूज़ में जो बताया जा रहा है वही आज आपको बताने की कोशिश करूंगा, तो बने रहिएगा और वीडियो भी पूरी देखिएगा। तो दोस्तों, खबर है Nepal की ओर से और इस Nepal ने भारत के एक सुस्ता नामक गांव पर कब्जा कर लिया है। अब ये सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि Nepal कैसे भारत के गांव पर कब्जा कर सकता है, ये असंभव है, लेकिन न्यूज़ में तो यही बताया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक सुगौली संधि के तहत सुस्ता गांव भारतीय सीमा में है, लेकिन 50 साल पहले आई बाढ़ की वजह से यह गांव गंडक नदी के उस पार चला गया, यानी Nepal की तरफ। और तब से Nepal ये दावा कर रहा है कि गंडक नदी के इस पार की जमीन उसकी है और इसी बात को लेकर अब दोनों देशों के बीच विवाद चल रहा है। कहते भारतीय सीमा में स्थित सुस्ता गांव पर Nepal की वर्षों से नजर रही है और Nepal उस पर कब्जा करने का समय-समय पर प्रयास भी करता रहा। अब ये विवाद इसीलिए आगे बढ़ा क्योंकि Nepal की ओली सरकार ने एक बार फिर इस विवादित गांव पर पूरी तरह से कब्जा करने के लिए अपना प्रशासनिक भूगोल ही बदल दिया। यानी Nepal की सरकार ने भारत के सुस्ता गांव को हथियाने के लिए पूरे के पूरे त्रिवेणी नगर क्षेत्रों को ही गंडकी प्रदेश से निकालकर अपने लुम्बिनी प्रदेश में शामिल कर लिया है। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि सुगौली संधि के तहत भारत और Nepal की सीमा को गंडक नदी तय करती है, जो कि Nepal और बिहार के बीच बहने वाली नदी है। करीब 5 दशक पहले तक सुस्ता और नरसहिया समेत वहां के आसपास के गांव भारतीय क्षेत्र में हुआ करते थे। आज भी है, लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि वो नदी के उस पार है। दरअसल गंडक नदी इन गांवों के दूसरे तरफ बहती थी। 50 साल पहले गंडक नदी में बाढ़ आई और कटाव शुरू हो गया। नदी ने अपना रास्ता बदल दिया और भारतीय क्षेत्र की ओर बढ़ने लगी। इससे भारत के ये जो गांव थे वो नदी के उस पार चले गए और अब वहां की जमीन पर Nepal ने अपना अधिकार बढ़ाना शुरू कर दिया है, जो कि भारत को रास नहीं आ रहा। पहले ही दोनों देशों में लिपुलेख को लेकर विवाद है और अब इन गांवों पर भी Nepal अपना अधिकार बता रहा है, जो कि सच में Nepal की खराब नीयत को दर्शा रही है। सलाहकारों का मानना है कि भारत अपने पड़ोसियों पर दरियादिली दिखाना बंद करे। जो हमारे पैर की धूल बराबर भी नहीं, वो हमारे गांवों को अपना बता रहे। हमारे पास इतनी बड़ी फौज है, राफेल सुखोई जैसे अग्रिम फाइटर जेट से, तो इन्हें सिर्फ परेड में उड़ाने के लिए मत रखिए। ऐसों के खिलाफ इनका इस्तेमाल भी होना चाहिए। भारत ने Nepal को दो टूक देने ही चाहिए कि वो अपने हदे बोल रहा है। भारत का एक ही राफेल पूरे Nepal पे भारी है। राफेल ने अगर Nepal पर से उड़ान भी भरी ना तो भी ओली की अकल ठिकाने आ जाएगी। आज उसने एक गांव कब्जाया है, कल बाकी के भी कब्जाएगा, अगर हमने वक्त रहते कुछ नहीं किया तो। क्या दोस्तों आपको नहीं लगता कि भारत अपने निकम्मे पड़ोसियों पे कुछ ज़्यादा ही मेहरबान है?
इस पर आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। जय हिंद।